बिहार में जेडीयू बीजेपी गठबंधन फिर पाँच साल बाद टूट गया। चाचा भतीजे ने फिर से सरकार बना ली। नीतीश कुमार फिर से मुख्यमंत्री बन गए हैं। लेकिन अब जो सबसे बड़ा सवाल उठता है वो ये कि बीजेपी का बिहार में आखिर भविष्य क्या है? 2014 के बाद वाली मोदी शाह की बीजेपी आक्रामक ढंग से विस्तारवादी तो रही है। वो बीजेपी जो अपनी सहयोगी पार्टियों को राज्यों में निगलने के लिए कुख्यात है, जिसका उदाहरण हम महाराष्ट्र, असम और गोवा में देख चुके हैं। बिहार में भी शायद यही होता, लेकिन उससे पहले ही नीतीश कुमार ने बीजेपी के सारे अरमानों पर पानी फेर दिया। तो अब सवाल ये उठता है कि 2024 के लोकसभा चुनावों में आखिर वोटों का गणित होगा क्या? दरअसल जेडीयू का मानना है कि 2020 के विधानसभा चुनावों में बीजेपी ने चिराग पासवान की एलजेपी को जेडीयू के पीछे पीछे लगाकर उसकी सीटों को नुकसान पहुँचाया, जिसे हम चिराग फैक्टर नाम से जानते हैं। इसकी वजह से विधानसभा चुनावों में जेडीयू की सीटें 45 पर सिमट गई और आरजेडी 79 और बीजेपी 77 सीटें पाकर सबसे बड़ी पार्टियाँ बन गई और गठबंधन में बीजेपी की सीटें बढ़ गई, जो गठबंधन के टूटने की भी सबसे बड़ी वजह रही। बीजेपी बिहार में पकड़ मज़बूत कर रही थी और कम सीटों की वजह से जेडीयू अपना सामाजिक आधार खो रही थी। अब इसी को लेकर अंग्रेज़ी अखबार टाइम्स ऑफ़ इंडिया ने एक रिपोर्ट तैयार की है, जिसमें उसने बताया है कि आने वाले लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनावों में जेडीयू, बीजेपी और आरजेडी का आखिर वोटों का गणित कैसा रहेगा, और वही बताने की कोशिश करेंगे आपको इसी वीडियो में। नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ श्रेया बहुगुणा और आप देख रहे हैं News Tak. लेकिन अब जब जेडीयू ने एनडीए की कश्ती छोड़कर आरजेडी का दामन थाम ही लिया है, तो इससे अब नए राजनीतिक समीकरण बनेंगे कैसे, जो तीनों बड़ी पार्टियों के लिए सिर्फ़ अवसर ही नहीं बल्कि खतरे भी पैदा करेंगे। चलिए आपको समझाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं बीजेपी की। बीजेपी का ध्यान अब फ्लोटिंग वोटर्स को अपने पाले में करने में होगा, लेकिन ये फ्लोटिंग वोटर अगर आप नहीं जानते कि कौन होते हैं तो आइए आपको बताते हैं। फ्लोटिंग का अर्थ हिंदी में होता है तैरना, यानी जो वोटर किसी पार्टी के कोर वोटर नहीं होते, जिनका वोटिंग पैटर्न अनिश्चित होता है, जो एक वोट बैंक के तौर पर किसी भी पार्टी से नहीं जुड़े होते हैं। बिहार में इकोनॉमिकली बैकवर्ड कास्ट यानी अति पिछड़ों जिनकी संख्या 26 प्रतिशत है और महादलित वोटर्स जिनकी संख्या 16 प्रतिशत है, उन्हें फ्लोटिंग वोटर माना जाता है, यानी कि इनकी संख्या है बयालीस प्रतिशत। बहरहाल बीजेपी इस बात से बहुत खुश है कि उसे सत्ता विरोधी रुझान से फायदा मिलेगा, क्योंकि अब तक के सर्वे में ये पाया गया है कि करीब 20 सालों में नीतीश की सरकार रहने के बाद बिहार में वोटर्स की बेचैनी बहुत बढ़ गई है और आने वाले चुनावों में बीजेपी खुद को बदलाव की पार्टी बताकर वोटरों को रिझाने की पूरी कोशिश करेगी, वो भी तब जब वो ज्यादातर समय इसी गठबंधन का हिस्सा रहे। हालाँकि बीजेपी के लिए अपने संगठन को मजबूत करने, नई पीढ़ी के नेताओं को उभारने के लिए शायद समय हाथ से निकला जा रहा है, राज्य में नेतृत्व संकट से जूझ रही बीजेपी की निर्भरता अभी भी मोदी फैक्टर पर ही रहेगी। अब बात कर लेते हैं जेडीयू की। नीतीश की लोकप्रियता लगातार सिकुड़ रही है। सर्वे बताते हैं कि 2015 में सीएम के तौर पर उनके कामकाज से जहाँ 80 प्रतिशत लोग संतुष्ट थे 2020 आते आते ये आंकड़ा घटकर बावन प्रतिशत रह गया। साथ ही अति पिछड़ों और महादलित वोटर बेस में बीजेपी सेंधमारी करने की पूरी कोशिश करेगी और जेडीयू उसे रोकने के लिए आरजेडी के साथ महामंडल गठबंधन का इस्तेमाल भी करेगी। लेकिन इससे जेडीयू की छवि को भी नुकसान हो सकता है। कैसे? दरअसल उसे कभी आरजेडी तो कभी बीजेपी के पिछलग्गू के तौर पर देखा जाएगा। और आखिर में बात करते हैं पिछले विधानसभा चुनावों में सबसे ज़्यादा सीटें लेने वाली आरजेडी की, जिसे नीतीश कुमार के खिलाफ बढ़ते रोष की भरपाई भी अब आने वाले समय में करनी होगी। दरअसल 2017 के बाद से Tejashwi yadav के नेतृत्व में पार्टी अब तक नीतीश के खिलाफ आक्रामक अभियान चलाती रही। हमने उनके कुछ ट्वीट्स भी देखे। पिछले चुनाव में उसने नौकरियों को लेकर नीतीश कुमार के खिलाफ आक्रामक अभियान चलाया था, लेकिन अब वो सत्ता का हिस्सा हो गए हैं और सत्ता में आने के बाद वो नीतीश राज की कथित नाकामियों का मुद्दा नहीं उठा पाएँगे। हालाँकि ये है कि बचे कार्यकाल में उन्हें बहुत अच्छे से काम करना होगा और ईबीसीज में अपनी स्वीकार्यता बढ़ाने की कोशिश भी करनी होगी। फ़िलहाल सबसे बड़ा सवाल यह है कि बीजेपी 2024 के लोकसभा चुनावों के लिए जेडीयू, आरजेडी और कांग्रेस की संयुक्त ताकत का सामना करने के लिए आखिर तैयार कितनी है? क्या नतीजे 2015 के बिहार विधानसभा चुनावों की तरह होंगे, जब महागठबंधन ने बहुत ही आसानी के साथ बीजेपी को मात दे दी थी, या फिर पड़ोसी राज्य के 2019 चुनाव की तरह होंगे, जब बीजेपी ने सपा और बसपा यानी बुआ और बबुआ के महागठबंधन को आसानी से हरा दिया था। दरअसल एक्सपर्ट्स की माने तो बीजेपी के लिए बिहार में जातिगत केमिस्ट्री को साधना यूपी के मुकाबले बहुत ज़्यादा चुनौतीपूर्ण होने वाला है और बीजेपी को बिहार को यूपी समझने की गलती नहीं करनी चाहिए। क्यों? इसे आपको ग्राफिक्स के ज़रिए समझाते हैं। दरअसल जेडीयू और आरजेडी का जो संयुक्त कोर वोट बेस है वो 15 प्रतिशत यादव, 11 प्रतिशत कुर्मी, कोयरी 17 प्रतिशत मुस्लिम और बीजेपी के पास है सिर्फ़ 15 प्रतिशत सवर्ण, यानी कि महागठबंधन के पास वोटिंग परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। ऐसे में बीजेपी को फ्लोटिंग वोटर्स यानी कि 26 प्रतिशत ईबीसीज और इसके अलावा 16 प्रतिशत दलित को साधना होगा। इसके अलावा बीजेपी नीतीश के कोयरी समुदाय को भी छीनने के साथ साथ यादवों में भी कुछ सेंधमारी करने की कोशिश कर रही है। भले ही गणित यूपी जैसे लग रहे हों, लेकिन बीजेपी के लिए बिहार में असली समस्या कास्ट केमिस्ट्री की है, जहाँ मंडल पार्टियों की ऐतिहासिक रूप से ईबीसीज और दलितों में व्यापक स्वीकार्यता है। इसके साथ ही नीतीश कुमार खुद को ईबीसी नेता के तौर पर हमेशा से प्रोजेक्ट करते रहे हैं, ना कि सिर्फ़ कुर्मियों के नेता के तौर पर।
इसकी वजह साफ़ है, दरअसल कुर्मियों की तादाद बिहार में सिर्फ़ दो प्रतिशत है। नीतीश कुमार अपनी कल्याणकारी नीतियों और विकास की नीतियों के ज़रिए ईबीसी की आकांक्षाओं की पूर्ति की भरपूर कोशिश करते रहते हैं। तो वहीं दूसरी ओर बिहार में केंद्र की मोदी सरकार की अप्रूवल रेटिंग ज़्यादा बनी हुई है, जो जेडीयू और महागठबंधन के लिए चुनौतीपूर्ण साबित हो सकती है। बीजेपी ने कल्याणकारी योजनाओं और सांप्रदायिक माहौल से ईबीसी और दलितों में अपनी पैठ इन सालों में, यानी कि 2014 के बाद से ज़रूर बनाई है। हालाँकि पिछले चुनावों का अगर परसेंटेज देखा जाए तो 2015 के विधानसभा चुनावों में इन्हीं फ्लोटिंग वोटर समूह ने दोनों गठबंधनों में, यानी कि महागठबंधन और बीजेपी को बराबर बराबर वोट दिए थे। यहाँ तक कि बीजेपी को ओवर कॉन्फिडेंट होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बीजेपी के साथ 2015 में एलजेपी और मांझी की पार्टी हम होने के बाद भी इनका प्रदर्शन बेहद खराब रहा, जिन्हें तिरसठ सीटों पर ये पार्टियाँ चुनाव लड़ी और उनमें से सिर्फ़ तीन पर इन्हें जीत हासिल हुई। नोट करने वाली बात यह है कि एलजेपी हो या फिर मांझी की पार्टी हम, ये दोनों ही पार्टियाँ खुद को ईबीसी और अति पिछड़ों की पार्टी कहते हैं। कुल मिलाकर बात यह है कि 2024 में जो चुनाव होने वाले हैं और 2025 में जो विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, उसमें मुकाबला जो है वो बहुत ही कड़ा रहने वाला है, इंटरेस्टिंग रहने वाला है और इन तीनों ही पार्टियों के लिए बेहद चुनौतीपूर्ण रहने वाला है। लेकिन आपका क्या ख्याल है, हमें कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइए। मंडे टू फ्राइडे इसी तरह के वीडियो आप तक लाती रहूँगी। अगर आप भी किसी टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताएँ।